स्वागत, आप देख रहे हैं Rajdharam, मैं हूं सौरभ शर्मा, यहां विजय चौक Delhi से। और आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा एक्शन यहां Delhi में अब से थोड़ी देर में शुरू होने जा रहा है। दो बड़ी खबरें इस वक्त की आपको हम बता दें, योगी आदित्यनाथ जो हैं थोड़ी देर में Delhi पहुंचने वाले हैं और उनकी मुलाकात शाम को पार्टी अध्यक्ष jp nadda से होने जा रही है। तो इसका क्या आ, क्या क्या खास प्रायोजन है, इस बैठक में क्या बातें होने जा रही हैं और आज रात योगी Delhi में ही रुकने जा रहे हैं, प्रधानमंत्री से भी उनकी मुलाकात किसी वक्त होने जा रही है। तो योगी Delhi क्यों आए हैं, यूपी में क्या कोई घटनाक्रम जो है वो होने जा रहा है, क्या यूपी में कैबिनेट एक्सपेंशन होने जा रहा है, 2024 को लेकर के क्या कोई खास बात होने जा रही है, इस पर बात होगी। और इसके अलावा दूसरी बड़ी खबर वसुंधरा राजे सिंधिया को लेकर है, जो कल देर रात Delhi पहुंची थी और अब से थोड़ी देर में साढ़े तीन बजे बीजेपी प्रेसिडेंट jp nadda से उनकी भी मीटिंग होने जा रही है। और ये खबर इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि लगातार तीन दिन से आप जयपुर में वसुंधरा राजे का शक्ति प्रदर्शन देख रहे हैं, विधायकों से मुलाकात करना, विधायकों को खाने पर बुलाना, और कल जो बात हुई, सात विधायकों को एक रिजॉर्ट में ले जाने की कोशिश, जिसमें से एक विधायक ने मना किया तो उसको जबरदस्ती रोकने के प्रयास हुए और उसने जाकर के ये सब कुछ अपने टॉप लीडरशिप को बताया। उसके बाद वसुंधरा राजे रात को Delhi पहुंची है। तो क्या इसके पीछे वसुंधरा राजे थी और उनको क्या निर्देश अब संदेश दिया जाएगा, इस पर भी हम लोग बात करेंगे। पहले योगी आदित्यनाथ की बात करते हैं, थोड़ी देर में आपको उनकी तस्वीर भी दिखना शुरू हो जाएगी। और योगी आदित्यनाथ का आकर के प्रधानमंत्री से मुलाकात करना, संगठन में क्या कोई परिवर्तन होने जा रहा है या उनकी सरकार के अंदर कुछ नए नाम शामिल होने जा रहे हैं, इसको लेकर के क्या अपडेट आ रहा है इस वक्त? इस योगी आदित्यनाथ का दो दिन Delhi में रुकना, क्या वजह पता चल रही है देवेंद्र?
और सौरभ, जो विषय है जिस पे चर्चा होनी है, जिस सूत्रों के द्वारा जो जानकारी मिल पा रही है, उसमें से दो प्रमुख विषय हैं। पहला तो ये कि राम मंदिर में क्योंकि प्राण प्रतिष्ठा की जानी है तो उसमें बीजेपी संगठन का रोल किस प्रकार से होगा, उत्तर प्रदेश में क्या-क्या संगठन की तरफ से आ, सरकार से क्या कुछ अपेक्षाएं अगर हैं तो वो किस प्रकार की होंगी, उस कार्यक्रम को कैसे बड़ा और भव्य बनाया जाना है, उसमें पार्टी का क्या रोल होगा, इस बाबत कल बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda ने पार्टी महासचिवों के साथ बैठक करके एक रोड मैप तैयार कर लिया है। बहुत ज़्यादा संभावना इस बात की रहेगी कि पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ उस पर चर्चा कर ली जाए। उस कार्यक्रम को पार्टी चाहती है कि बड़ा से बड़ा और एकदम से भव्य बनाया जाए और उसमें आप समझ सकते हैं कि पार्टी की बड़ी से बड़ी और छोटी से छोटी यूनिट किस प्रकार से अपना सब कुछ दे रही है। दूसरी चीज़ कि उत्तर प्रदेश में मंत्रिमंडल विस्तार भी होना है और लंबे समय से लंबित है वो। अक्टूबर में ही ये तय माना जा रहा था कि शायद अक्टूबर के पहले सप्ताह में ही कर दिया जाए, लेकिन उस समय भी नहीं हो पाया, वो लंबित है। तो योगी आदित्यनाथ ये ज़रूर चाहेंगे कि क्या उस पर पार्टी संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष की तरफ से उन्हें ग्रीन सिग्नल मिल जाता है या पार्टी के जो दूसरे बड़े नेता हैं उनकी तरफ से उन्हें ग्रीन सिग्नल मिल जाता है। इन दो मसलों को लेकर ही उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ के इस Delhi दौरे को देखा जा रहा है।
और जो मंत्रिमंडल विस्तार की बात आपने बताई, कुछ नाम जिनकी चर्चा चल रही है?
और नामों की बात कर लें सौरभ, तो सबसे ज़्यादा दिलचस्प नाम सिर्फ इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा कवायद चल रही है। और पिछली बार भी जब बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से योगी आदित्यनाथ की मुलाकात हुई थी तो ऐसा माना जा रहा था कि शायद उस पर चर्चा हुई है और बात बन नहीं पाई। दारा सिंह चौहान, दारा सिंह चौहान के बारे में योगी आदित्यनाथ बिल्कुल से एकदम से उन्होंने अपना स्टैंड कर रखा है कि चुनाव में हार के बाद अब उनको मंत्रिमंडल में जगह दिया जाना ये अच्छा मैसेज नहीं देगा, ये काम नहीं होना चाहिए। देखना होगा कि क्या उन्हें चुनावी उपयोगिता के लिहाज से पार्टी इस लायक समझती है कि उसके बाद भी उन्हें जगह दे दे। इसके अलावा कुछ मंत्रियों को ड्रॉप किए जाने हैं, कुछ आने हैं। ओम प्रकाश राजभर को लेकर उसमें बहुत ज़्यादा हैरानी की बात नहीं होगी क्योंकि उन्हें तो मंत्रिमंडल में जगह दी जाएगी और उसमें कोई ऐसी अड़चन भी नहीं है। हालांकि ये दोनों ऐसे नाम थे जिनको योगी आदित्यनाथ को इन लोगों ने बहुत कोसा और वो भी इनके साथ एकदम से कंफर्टेबल नहीं रहते हैं, लेकिन कास्ट इक्वेशन को ध्यान में रखते हुए दोबारा से इनको बीजेपी के साथ जोड़ा गया।
ओम प्रकाश राजभर, जिनका आपने भी नाम लिया, आ, आ, ये अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कसीदे पढ़ते हैं। इससे पहले एक वक्त वो भी आया था जब ये अखिलेश यादव के साथ चले गए थे। आ, उस वक्त आ, जैसा बता रहे थे देवेंद्र की क्या कुछ उन्होंने नहीं कहा योगी सरकार को लेकर के, और अब अखिलेश यादव जो हैं उनको वो बताते हैं ये एसी में एसी वाले नेता हैं, ज़मीन पर पसीना बहाना इनको पसंद नहीं है, लेकिन अब वो क्या मंत्रिमंडल में शामिल होंगे इसको लेकर के सवाल है। ओम प्रकाश राजभर से भी हमारी बातचीत हुई है, जरा पहले वो देख लें फिर उनके नाम पर आगे बात।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज शाम Delhi पहुंच रहे हैं, केंद्रीय नेतृत्व से उनकी मुलाकात होगी और इस बीच महत्वपूर्ण डेवलपमेंट यह है कि बीती शाम उन्होंने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मुलाकात भी की थी, जिसके बाद उत्तर प्रदेश में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के तमाम कयास और चर्चाएं तेज हो गई हैं। बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सुभाषपा अध्यक्ष और एनडीए के घटक दल के नेता ओम प्रकाश राजभर जी। सर, लगातार जो लोग सवाल पूछ रहे थे, लगता है कि जवाब मिलने वाला है जल्दी। कुछ जानकारी आपके पास भी?
नहीं, जानकारी हमको नहीं है, लेकिन इतना जरूर है कि अब आ, वो समय नज़दीक आ गया है जिसके लिए सब लोग परेशान हैं, चिंतित हैं कि जल्दी मंत्रिमंडल का विस्तार हो और हमको भी लगता है कि अब वो टाइम आ गया है।
कुछ आपसे बातचीत हुई कि लखनऊ में रहिएगा, मुख्यमंत्री Delhi जा रहे हैं, मंत्रिमंडल विस्तार होने वाला है,
ऐसा कुछ वही बात नहीं।
आपके पास भी कोई जानकारी होगी कि कब तक आपको लखनऊ में रहने के लिए बोला गया है शपथ ग्रहण के लिए?
नहीं, हमको कोई जानकारी इस संबंध में नहीं, हम अपने काम में लगे हैं।
मिठाई कब खिला रहे हैं आप सभी लोगों को?
सूचना मिलती है तो बिल्कुल मिठाई खिलाएंगे।
तो तैयार है सुभाषपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर सबको मिठाई खिलाने के लिए। उनका कहना है कि फिलहाल जानकारी उनके पास तो नहीं है, लेकिन जिस तरीके से मुख्यमंत्री आज Delhi जा रहे हैं, सभी लोग कयास लगा रहे हैं कि मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के चर्चा होगी और जल्द ही उत्तर प्रदेश में संभावित मंत्रिमंडल विस्तार होगा।
ओम प्रकाश राजभर कह रहे हैं कि सबको इंतजार है कब होगा मंत्रिमंडल विस्तार, सब इसको लेकर के चिंतित हैं, परेशान हैं। अब सब में उनके अलावा कौन है ये तो नहीं जानते, वो जरूर चिंतित और परेशान होंगे। बाकी योगी आदित्यनाथ तो शायद बिल्कुल इससे बेपरवाह हो।
और बिल्कुल सौरभ, और वो बार बार खुलकर इस बात को कहते भी रहे हैं। ओम प्रकाश राजभर की अगर बात देखें तो वो बाकायदा ही बताते हैं कि मेरा रौला कैसा है, देखिए मेरे आगे लाल बत्ती चल रही है या ऐसे अधिकारी मेरे साथ हैं। इन सारी चीज़ों को लेके उन्हें बहुत ज़्यादा गुमान रहता है इस बात का। और ऐसे समय में जब एकदम से उम्मीद है कि उन्हें मंत्रिमंडल में जगह दी जाएगी और उसमें जो विलंब लग रहा था, तो समझा जा सकता है कि उनकी बेचैनी, उनकी व्यग्रता किस कदर होगी। जबकि देखें आप तो ये एकदम से एक्सट्रीम पे जाने वाले नेता में से रहे हैं। और सौरभ, पिछले विधानसभा चुनाव में हार के बाद तकरीबन एक सप्ताह के अंदर, तब मंत्रिमंडल का गठन भी नहीं हुआ था, ये Delhi आ गए थे और Delhi आकर गृहमंत्री अमित शाह से इन्होंने मुलाकात की थी। उस दिन होली का दिन, होली का दिन था, दोपहर में इनकी मुलाकात हुई थी, बेटे के साथ आए थे। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि जो व्यक्ति चुनाव के दरमियान उस एक्सट्रीम पे गया हो और एक सप्ताह भी ना बीते हो यहाँ पर Delhi में आकर बीजेपी नेताओं के सामने एकदम से झुक गए हो कि हाँ मैं एक बार फिर से गठबंधन में आने को तैयार हूँ, तो किस प्रकार से उनकी लालसा टपक रही होगी कि मंत्री पद मिल जाए। और अब जबकि वो, क्योंकि मैंने पहले कहा कि अक्टूबर में ही ये तय माना जा रहा था कि शायद हो जाएगा, वो लगातार टलते गया और अब बेचैनी समझी जा सकती है जो कि सीधे सीधे उनके बयानों में भी दिख रही है।
और ये जी हाँ बोलिए।
घोसी चुनाव में उन्होंने बहुत बड़ी जिम्मेदारी उठाई थी कि घोसी चुनाव भारतीय जनता पार्टी को जितवाएंगे और उस समय उन्होंने बहुत कहा था कि घोसी से समाजवादी पार्टी हारेगी, लेकिन घोसी चुनाव समाजवादी पार्टी ने जीता। उसके बाद ओम प्रकाश राजभर कुछ दिन तक शांत रहे थे और उन्हें लग रहा था कि अगर घोसी भारतीय जनता पार्टी का कैंडिडेट दारा सिंह जीत जाते चुनाव तो ये जल्दी मंत्री बनते। और ये पहले भी योगी कैबिनेट मंत्री रहे, योगी को भला बुरा बोला, उसके बाद अखिलेश के पास चला चले गए, वापस एनडीए में लौट के आए। तो मुझे लग रहा है इनके साथ योगी आदित्यनाथ की थोड़ी ज़्यादा नाराजगी है, उनके बड़बड़ेपन के कारण पहले मंत्री रहे, फिर योगी आदित्यनाथ को भला बुरा कहा, अब वापस मंत्री बनने के लिए बहुत उत्सुक है। मुझे लग रहा है योगी आदित्यनाथ बहुत ज़्यादा दारा सिंह और ओम प्रकाश राजभर को मंत्री बनाने को लेकर तैयार नहीं है, शायद इसीलिए अभी तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो पाया है। लेकिन अब 2024 चुनाव को देखते हुए लोकसभा के, चूंकि ये राजभर वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी को जोड़ना है और इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने इन्हें एनडीए में लिया है, तो मुझे लग रहा है कि ओम प्रकाश राजभर की मंत्रिमंडल में वापसी होगी। अब उन्हें विभाग क्या दिया जाता है और बाकी मंत्रिमंडलों के जो हैं कई विभाग, मंत्रियों के विभाग भी योगी शायद बदल सकते हैं, उस पर भी चर्चा होगी।
जी।
संगठन की कुछ नियुक्ति होने वाली है, मुझे लग रहा है उसकी चर्चा आज और कल में पूरी होगी और जल्दी ही उत्तर प्रदेश में एक मंत्रिमंडल दिखेगा।
ये इस ओम प्रकाश राजभर, दारा सिंह चौहान, इस किस्म के नेताओं की सरकार में कोई उपयोगिता नहीं है, ये वो भी जानते होंगे, बीजेपी भी समझती है।
बिल्कुल
लेकिन बस इतना कि अब लोकसभा के चुनाव सामने हैं और आपको 80 सीटों में 90 प्रतिशत अगर, अगर स्ट्राइक रेट अगर रखना है, 14 के नतीजों को पार करने की अगर प्रया, का प्रयास है भारतीय जनता पार्टी का, तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में खासतौर पर इनके जाति समीकरणों को देखते हुए उसको, उसको ठीक रखने के लिए शायद इनको साथ लाने की बीजेपी की मंशा हो, लेकिन उसके भी लिमिटेशन घोसी के चुनाव ने बता दी कि क्या है।
जाति।
देखिए, ये तो साफ है कि बीजेपी कोई इन इस तरह के नेताओं को बहुत पसंद नहीं करती और yogi adityanath जो हैं उनकी अपने आप रिजर्वेशंस हैं इनको लेकर, लेकिन ओपी राजभर और दारा सिंह चौहान जो हैं इनको लेना शायद वहाँ की राजनीति की मजबूरी है। और ऐसा माना जा रहा है कि 12 दिसंबर को हो सकता है कि वहाँ पे जो कैबिनेट का विस्तार किया जाए उत्तर प्रदेश में, और इसी कारण से जब yogi adityanath आए हैं तो वो गवर्नर से मिलते हुए आए हैं। और ये मतलब संभावनाएं हैं कि इस तरह का, क्योंकि yogi adityanath की दूसरे जो टर्म है उसमें कोई उनके कैबिनेट का विस्तार हुआ भी नहीं है, तो मुझे लगता है कि ये विस्तार जो है अब जो जो बातें जो yogi adityanath नहीं मान रहे थे, जो उनको लगता था कि इनकी उपयोगिता नहीं है, शायद उनको मना लिया गया और इसी कारण से ये विस्तार अब संभव हो पाया।
लोकसभा चुनाव में सत्तर पार अगर भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य है, शायद उसमें कुछ यूजफुलनेस इनके ऐसे नेताओं की हो सकती है।
बिल्कुल सौरभ, जैसे सीट के हिसाब से अगर आप बात कर लें तो गाजीपुर, मऊ, आजमगढ़, घोसी ऐसी सीटों पे तो सीधे-सीधे फ़ायदा मिल सकता है। और यही एक वजह है कि ओम प्रकाश राजभर ने एक तरह से ये मैसेज छोड़ भी दिया है कि राजभरों के वो नेता हैं, बीजेपी में भी राजभर हैं, लेकिन बीजेपी के जो राजभर थे, क्योंकि स्वाभाविक तौर पर समझे जा सकती है कि वो कास्ट पॉलिटिक्स में वो बहुत आगे एग्रेसिवली नहीं जा सकते, वहाँ पर एक बंधन रहता है, तो उन लोगों ने अपने आप को वैसा तैयार नहीं किया। ओम प्रकाश राजभर के पास वो स्पेस है, वो वोट बैंक है, जिसके सहारे इतना सब कुछ करने के बावजूद उनकी उपयोगिता बनी रहती है। दूसरी चीज़ कि yogi adityanath की सौरभ बात करें उनके चलने या न चलने को लेके, तो पिछली बार चुनाव में जीत के बाद जो इस ये मौजूदा मंत्रिमंडल है इसका गठन हुआ था Delhi से शपथ वाले दिन तकरीबन 11 बजे यहाँ से फैक्स गया था मुख्यमंत्री के दफ्तर में, और उसी को फिर वहाँ आगे राजभवन बढ़ाया गया था। उससे पहले Delhi बुलाकर yogi adityanath की सिर्फ राय ले ली गई थी। उनके पास ये अधिकार नहीं होता कि वो ये कहें कि इसको रखना है, इसको नहीं रखना है। वो फैसला बीजेपी संगठन करता है, बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, गृह मंत्री अमित शाह या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इन लोगों के सहमति से वो फैसले होते हैं, इन लोगों के निर्देश के आधार पर फैसले होते हैं। yogi adityanath को सीधे उसे मानना पड़ता है, इसके अलावा कोई और विकल्प नहीं। छवि चाहे जैसी हो कि उत्तर प्रदेश में yogi adityanath जो चाहते हैं वो करते हैं, हकीकत ये है कि बीजेपी के ढांचे में इस मामले में उनको स्पेस बहुत कम दिया जाता है।
और जैसा हमने बात की 2024 को लेते हुए बीजेपी कोई कोई चूक नहीं करना चाहती, कोई कसर नहीं रखना चाहती है, इसलिए ये नेता भी जिनका अगर 5 10 12 परसेंट का पर कोई कोई असर है भी, ऐसे नेताओं को भी साथ लेकर पार्टी चलना चाहेगी, चाहे yogi adityanath जो है उनको पसंद ना भी करते हों। यूपी में 14 और उस का नतीजा दोहराना या उससे और बेहतर करना, पार्टी इसको लेकर के आश्वस्त है अभी फिलहाल?
बिल्कुल सौरभ, उत्तर प्रदेश को लेकर पार्टी जिस तरह से गुजरात को लेकर कॉन्फिडेंट रहती है, वैसे ही उत्तर प्रदेश को लेकर कॉन्फिडेंट है। और पार्टी की ये पूरी कोशिश रहेगी कि उत्तर प्रदेश में इस बार पहले के दोनों रिकॉर्ड को तोड़ा जाए। वो ये बताते भी हैं वो नेता बाकायदा कि हमारी नज़र तो इस बार रायबरेली तक पर है और हम उसी हिसाब से अपना काम कर रहे हैं। वहाँ पर एक चीज़ ज़रूर ये देखना होगा कि अगर समाजवादी पार्टी और बसपा का गठबंधन होता है तो फिर वहाँ पर पिछले चुनाव जैसी एक दिलचस्प तस्वीर उभर कर सामने आती है। अगर वैसा नहीं होता तो उत्तर प्रदेश में तो बीजेपी को कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अधिकांश सीटों पे बहुत आसानी के साथ उन्हें जीत हासिल होती नजर आ रही है। कम से कम जो मौजूदा माहौल है वो तो इसी तरफ इशारा कर रहा है।
यूपी, हाँ जी कहें।
देखिए, ऐसा है कि अगर हम पिछला उत्तर प्रदेश का विधानसभा चुनाव देखें तो समाजवादी पार्टी ने अपनी सीटें लगभग डबल कर ली थी उसमें। तो ऐसे में बीजेपी को लगता है कि भाई जब लोकसभा चुनाव आएगा तो क्या समाजवादी पार्टी का क्या वो जो उन्होंने कोशिश की थी क्या वो आगे बढ़ेगी। और जैसा कि हमारे सहयोगी बता रहे थे कि अगर वो बीएसपी के साथ किसी समझौते में आती है तो ये खतरा बीजेपी के लिए बढ़ेगा। तो इसलिए भी ये छोटी-छोटी पार्टियां जो हैं ये बीजेपी के लिए महत्वपूर्ण है ताकि उनकी स्ट्रेंथ बढ़ाई जा सके और जो अभी नंबर है बीजेपी का उसको कायम रखा जाए या उससे आगे बढ़ा जाए।
हालांकि मायावती जो है अभी तक उन्होंने अपने कार्ड्स खोले नहीं हैं कि वो क्या करना चाहती हैं इस वक्त, अभी तक तो नहीं है वो गठबंधन का हिस्सा विपक्ष के।
पिछली बार जरूर मायावती और अखिलेश का गठबंधन था, तब मायावती की थोड़ी राजनीतिक रूप से हैसियत बची हुई थी उत्तर प्रदेश के अंदर, लेकिन आप विधानसभा चुनाव के बाद देखिए एक विधायक मायावती का जीत के आया और जिस हिसाब से मायावती अब घर के बाहर निकलना बंद कर दिया, प्रदेश संगठन पूरा खत्म हो चुका है और बसपा का जो वोट बैंक था वो भारतीय जनता पार्टी के पास प्रधानमंत्री मोदी की जो योजनाएं रही है दलितों के लिए और ओबीसी लोगों के लिए, तो एक बड़ा ला, लाभार्थी भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश के अंदर तैयार कर लिया है। मुझे लग रहा है समाजवादी पार्टी और बसपा मिल भी जाएंगे तो कोई बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं होने वाला है। भारतीय जनता पार्टी को बसपा, सपा और कांग्रेस मिलकर कोई चुनौती देने की स्थिति में नहीं रहेंगे। भारतीय जनता पार्टी संगठन के रूप से, प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता के रूप में और उसके साथ योगी के काम के रूप में बहुत ज़्यादा उत्तर प्रदेश के अंदर लोकप्रिय है। ऐसी स्थिति में कोई भी गठबंधन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी को उत्तर प्रदेश में चुनौती दे इसकी संभावना बहुत कम है। फिर भी भारतीय जनता पार्टी को रिस्क लेना नहीं चाहती, इसलिए वो छोटे दलों को जोड़ रही है। और इसी कड़ी में अनुप्रिया प्रिया पटेल को केंद्र में मंत्री बनाया गया है, उनके हस्बैंड को योगी सरकार में मंत्री बना दिया गया है। तो मुझे लग रहा है भारतीय जनता पार्टी छोटे छोटे दलों को भी जोड़कर एक बड़ा कुनबा तैयार करेगी एनडीए का और अस्सी के अस्सी सीटें जीतने की रणनीति पर काम करेगी।
जनवरी में सौरभ, मायावती का बर्थडे है और पंद्रह जनवरी के आसपास शायद है, और उस जन्मदिन के दिन ही उनकी लोकसभा की रणनीति का खुलासा होगा।
अस्सी के, हाँ,
बसपा के जो कार्यकर्ता उनसे मिलने जाते हैं उन लोगों ने अब कहना शुरू किया है, या बसपा के जो नेता उनसे मिलने जाते हैं उन लोगों ने यह कहना शुरू किया है कि इस बात के इंडिकेशन हैं कि लोकसभा चुनाव में हम लोग मजबूती से लड़ेंगे। अगर इस बात के इंडिकेशन को वो इस रूप में दिखाते हैं कि वो गठबंधन के तहत जाएंगे, लेकिन मायावती ने अपनी तरफ से अब तक कोई भी ऐसा इंडिकेशन नहीं दिया है। जन्मदिन के दिन जो उनका अपीयरेंस होगा उसमें तय मानिए कि लोकसभा चुनाव के लिहाज से वो अपनी रणनीति का खुलासा कर देंगी। सपा बसपा कांग्रेस अगर गठबंधन बनता है और आरएलडी तो उसमें है ही, तो उस लिहाज से पिछले लोकसभा चुनाव जैसी स्थिति होगी उस तरह का सीन क्रिएट करने की कोशिश ज़रूर की जाएगी। लेकिन बीजेपी इस बात को लेकर कंसर्न बिल्कुल भी नहीं है, उसमें सिर्फ कुछ सीटों पर फर्क पड़ सकता है। ओवरऑल अगर स्टेट की बात करें तो उस तरह से मोमेंटम एकदम से बीजेपी के पक्ष में बना हुआ नजर आ रहा है।
देखिए, मैं मैं ये कहूँगा, देखिए समाजवादी पार्टी को और बीएसपी का गठबंधन इसके आसानी से।
बीजेपी को सूट क्या करता है जी? राहुल जी एक सेकंड रोकूं आपको। रविशंकर प्रसाद इस वक्त एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, बीजेपी की प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो रही है, देखें।
उन्होंने कहा कि हमारा डीएनए बिहार के डीएनए से अच्छा है और जो मुख्यमंत्री राव साहब को उन्होंने हराया है उनके डीएनए में बिहार का अंश है, क्योंकि उनके पूर्वज नीतीश कुमार की जात के हैं, वहां से आए थे। इसके पहले कांग्रेस के एक एमपी ने बात की थी, नॉर्थ साउथ डिवाइड हो रहा है। कांग्रेस पार्टी अपने को रेलेवेंट करने के लिए किस सीमा तक गिरेगी, ये बात हम इसलिए कहना चाह रहे हैं कि उनका स्टेटमेंट कल से चल रहा है। माताजी, पुत्र जी और पुत्री जी तीनों गए थे शपथ ग्रहण में, उसके पहले उन्होंने उनके स्टेटमेंट को विड्रॉ नहीं कराया था कि हमने गलत बोला है। और उत्तर भारत में तो बिहार भी है, यूपी भी है, एमपी भी है। ये कांग्रेस पार्टी की क्या सोच है, हम जानना चाहेंगे। कांग्रेस पार्टी क्या भारत की आजादी का इतिहास समझती है? भारत का आध्यात्मिक सांस्कृतिक इतिहास समझती है? और राहुल गांधी क्या समझते हैं? अभी भी उनकी माताजी रायबरेली से एमपी है ना, रायबरेली नॉर्थ इंडिया में है ना, अपने अमेठी में हार के डर से चलेगा वायनाड, क्योंकि वहां मुस्लिम और क्रिश्चियन ज्यादा हैं। तो ये उनकी समझदारी है भारत के बारे में। उन्हें पता है कि शंकराचार्य जब चले थे केरला से तो चारों मठों की स्थापना की, सुदूर उत्तर में जोशी मठ, सुदूर दक्षिण में श्रृंगेरी, सुदूर पश्चिम में द्वारिका, सुदूर पूरब में पुरी। यही ना भारत है। उन्हें पता है कि रामेश्वरम के प्रणाम के बिना प्रभु राम की कल्पना नहीं हो सकती। रामेश्वरम कहां है? सुदूर दक्षिण में है ना। तिरुपति बालाजी आज देश क्या दुनिया के सारे हिंदुओं के हृदय में है, वो कहां है? दक्षिण में है ना। ये पूरा जो अपने मदुरई में लक्ष्मी मंदिर है, हजारों साल पुराना, चिदम्बरम मंदिर, और जो त्रिवेंद्रम में मंदिर है भगवान विष्णु का, हजार।
रविशंकर प्रसाद बात कर रहे थे रेवंत रेड्डी के उस बयान की जिसकी बहुत आलोचना हो रही है और वो निंदनीय बयान है, जिसमें उन्होंने कहा था कि केसीआर का डीएनए तो बिहारी कुर्मी डीएनए है, वो मूलतः बिहार के हैं और बिहार और तेलंगा तेलंगाना का डीएनए बिहार के डीएनए से श्रेष्ठ होता है। उस पर जवाब दे रहे थे रविशंकर प्रसाद। अभी दो घंटा ढाई घंटा हुआ है शपथ लिए हुए रेवंत रेड्डी को। आप देख रहे हैं कितने जबरदस्त अटैकिंग मोड में भारतीय जनता पार्टी आ चुकी है। लेकिन बीजेपी के लिए अपने अंदर भी जरा कुछ एक्शन लेने की इस वक्त लगता है कि तैयारी हो रही है। वसुंधरा राजे को Delhi बुला करके उनसे jp nadda इस वक्त मुलाकात करने जा रहे हैं। और खबर ये चल रही है कि उनके बेटे ने कल कुछ विधायकों को अब एक साथ साथ ले जाकर रिजॉर्ट में रखने की कोशिश की, उनमें से एक विधायक ने मना कर दिया तो वहां पर नौबत जो है बहुत खराब हो गई और उसको लेकर उस, उस विधायक ने इसकी शिकायत की और वसुंधरा राजे से इस बारे में सफाई मांगी जा सकती है।